Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि सब लोग अच्छे होंगे। आज की नई वीडियो में हम बनाने वाले हैं टेस्टी टेस्टी kulfi. इसे बनाने के लिए ना तो आपको gas jalane की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी, ये बहुत ही जल्दी बन जाएगी। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से हम फटाफट kulfi बना के रेडी करेंगे। Kulfi बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक बाउल ले लिया है। अब हम उसमें लेंगे आधा लीटर दूध। यहाँ पे हम पाँच से छः लोगों के लिए kulfi बना रहे हैं, उस हिसाब से हमने दूध लिया है। आप जितने लोगों के लिए बनाएं उस हिसाब से दूध रख सकते हैं। अब हम यहाँ पर डाल देंगे 50 ग्राम तक चीनी। मीठा भी आप अपने स्वाद के अनुसार रख सकते हैं। अब हम चीनी को अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लेंगे। Kulfi बनाने के लिए अब हमें चाहिए एक कप मिल्क पाउडर। इसे भी हम दूध में मिला देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हमने यहाँ पे यूज़ किया है ताज़ी Malai, ये हमारे घर की निकली हुई है। आप इसमें चाहे तो cream का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम Malai को भी डाल के इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे हमने फ्लेवर के लिए एक चम्मच इलायची पाउडर डाल दिया है। इससे हमारी kulfi बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इसको भी मिक्स कर लेंगे। अब अब हमने यहाँ पे लिया है ड्राई फ्रूट। यहाँ पे हमने लिया है आठ से दस काजू और डेसिकेटेड कोकोनट। कोकोनट डालने से kulfi बहुत ही ज़्यादा क्रीमी बनती है। अब हम दूध को फेंट लेंगे। इसके लिए आप कोई भी ब्लेंडर यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से ब्लेंड करने से kulfi बहुत ही ज़्यादा क्रीमी बनेगी और सारी चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स भी हो जाएंगी। तो यहाँ पे हमने इसको अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लिया है। अब हमने जो ड्राई फ्रूट दरदरा सा पीस के रखा था वो उसको हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पे हमने ले लिया है आइसक्रीम मोल्ड और हमने यहाँ पे ग्लासेस भी ले लिए हैं। अगर आप लोग के पास मोल्ड नहीं हो तो इस तरीके के ग्लास को आप यूज़ करके kulfi बना सकते हैं। अब हम इसको अच्छी तरीके से फिल कर देते हैं। फिर छः से सात घंटे के लिए हम इसको फ्रीजर में रख देंगे। सो फ्रेंड्स, जैसा कि सीज़न में भी धीरे धीरे करके चेंज आ रहा है, आप इस तरीके से अच्छी टेस्टी टेस्टी kulfi घर पे बनाकर रेडी कर सकते हैं। इतने कम इंग्रेडिएंट में ही ये बनकर रेडी हो जाती है। अब हम अच्छी तरीके से kulfi का कैप लगा देंगे।
इसी तरीके से हम ग्लास में भी भर लेंगे और फिर इसे फॉइल पेपर से रैप करके फ्रीजर में डाल देंगे। फॉइल पेपर को लगाने के बाद आप इसमें आइसक्रीम स्टिक लगा सकते हैं या फिर अगर आपके पास घर में कोई छोटे-छोटे चम्मच हो तो आप उसे भी लगा सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास एक स्टिक है, हम इसको लगा दे रहे हैं। यहाँ पे हमने छोटे-छोटे स्पून लिए हैं, उसको हमने इसमें लगा दिया है इस तरीके से। सारी kulfi अच्छी तरीके से फिल करके रेडी कर लिए हमने। अब इसको डाल देते हैं फ्रीजर में छः से सात घंटे के लिए। सो गाइस, फाइव से सिक्स आवर हो चुके हैं और हमारी kulfi अच्छी तरीके से जमकर रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसको खोल के देखते हैं। kulfi हमारी अच्छी तरीके से सेट हो चुकी है, हम इसको निकाल के भी दिखाते हैं। ये देखिए, तो ये लीजिए हमारी एकदम क्रीमी सी kulfi बनकर एकदम रेडी हो चुकी है। ये गाइस बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी। इसी तरीके से आप लोग भी अपने घर में इसे ज़रूर बनाइए। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इसी तरीके से अच्छी अच्छी वीडियो हम आप लोगों के लिए लाते रहें। घर के कुछ ही इंग्रेडिएंट से इतनी टेस्टी kulfi बनकर रेडी हो जाती है और बच्चे बड़े सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। अब हम मोल्ड वाली भी kulfi निकाल के देख लेते हैं। ये देखिए गाइस, ये भी हमारी एकदम परफेक्ट जमी हुई है। ये जितनी देखने में टेम्पटिंग लग रही है उतनी ही ज़्यादा ये खाने में भी टेस्टी है। तो इसी तरीके से आप लोग भी अपने घर में kulfi बना के ज़रूर ट्राई करिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तो गाइज़ आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। Thank you so much for watching.